hello everyone, मैं शुभम आप सभी लोगों का अपने चैनल HiFi Educator में स्वागत करता हूं। तो आज मैं बताने वाला हूं कि तिलकधारी पीजी कॉलेज का जो फॉर्म रिलीज हो चुका है, तो आप लोगों के अंदर क्वेश्चन होगा कि सर बताइए कि कोर्स कौन-कौन से हैं तिलकधारी पीजी कॉलेज में, और सेकंड चीज़ ये है कि सीटों की संख्या कितनी है, और अगला आपका क्वेश्चन ये रहता है कि सर बताइए कि सिलेबस क्या होती है, और अगला नेक्स्ट क्वेश्चन ये चीज़ रहता है कि सर फीस कितनी लगती है वहाँ पे, ईयरली लगती है या सेमेस्टर लगती है। तो सभी चीज़ों की जानकारी हम इस वीडियो में आपको दे देंगे, इसलिए आपसे यही कहूँगा कि वीडियो को पूरा देखिएगा। और बीएससी एजी और एमएससी एजी के स्टूडेंट से तो विनम्र निवेदन है कि आप वीडियो ज़रूर देख के जाइएगा, क्योंकि आपके कट ऑफ हम यहाँ पे बताने वाले हैं और बाकी लोगों के कट ऑफ नहीं बताएंगे, क्योंकि बाकी को अगर कमेंट करेंगे तो मैं आपको कट ऑफ रिलीज करके दे दूंगा और आपको बता दूंगा कि इतने कट ऑफ के अंतर्गत आप पास रहेंगे, मतलब नंबर आपका आएगा तभी आप पास हो पाएंगे। तो चलिए गाइस स्टार्ट करते हैं। सो गाइस पहला जो कोर्स है वो है बीए का कोर्स। यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे पहला कोर्स बीए का है। तो बीए में आपको मैं बता दूं तीन साल का कोर्स होता है। अगर इंटरमीडिएट पास हैं आप तो आप इसे अप्लाई कर सकते हैं। इसमें बहुत सारे सब्जेक्ट हैं, यहाँ पे देख लीजिए, टोटल सब्जेक्ट पढ़ लीजिए। वही अगर सीटों की संख्या जान ले तो सोलह सौ सात सीट है जो कि बीए में है, जिसमें गर्ल्स का अलग सीट रहता है और बॉयज़ की अलग सीट रहती है, और कट ऑफ भी अलग निकलता है गर्ल्स का और बॉयज़ का भी अलग निकलता है, तो ध्यान दीजिएगा। सो गाइस चलते हैं एमए की तरफ। एमए में बता दूं आपको तो एलिजिबली बीए पास होना चाहिए आपको, और ड्यूरेशन की बात कर लूँ तो दो साल की कोर्स होती है। सब्जेक्ट यहाँ पे बहुत सारे दिए गए हैं और सीट जानेंगे तो सभी में अलग अलग सीट है, किसी में तीस सीट है तो किसी में साठ सीट है तो किसी में अस्सी सीट है। तो हम प्रॉस्पेक्टस भी आपको अवेलेबल करा देंगे और सामने आप देख भी पा रहे होंगे, आप उसे क्लियर कर लीजिए, क्योंकि हम बारी बारी से नहीं बताएंगे क्योंकि वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा, हमें अपलोड करने में दिक्कत होगा। चलिए गाइस नेक्स्ट चलते हैं और नेक्स्ट में आपको बताते हैं। नेक्स्ट आपका आ गया है बीएससी मैथ। तो बीएससी मैथ की बात कर ले तो बीएससी मैथ में आप अगर देख पा रहे होंगे तो इंटरमीडिएट अगर आप मैथ से पीसीएम से पास हैं तो आप अप्लाई कर सकते हैं। और बीएससी करने के लिए आप इंटरमीडिएट मैं पहले बता दिया हूँ, और तीन साल का कोर्स होता है। और इसमें सीटों की संख्या बात कर ले तो चार सौ सड़सठ सीटों की संख्या है, आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे। चलेगा इस नेक्स्ट चलते हैं। पूछा जाता है कि बीएससी बायो में सर कितना सीट है, तो बीएससी बायो को जान लीजिए। बीएससी बायो में एलिजिबिलिटी जो है वो है इंटर पास होना चाहिए और ड्यूरेशन इसका है तीन साल, और सब्जेक्ट में सभी अलग अलग सब्जेक्ट में अलग अलग सीटें होती हैं, तो आपको इसमें क्लियर नहीं बताया गया, टोटल सीट की संख्या बताया गया तो चार सौ चौवन टोटल सीट होती हैं।
चलिए गाइस नेक्स्ट पे चलते हैं। नेक्स्ट में आपसे पूछा जाता है कि बताइए कि सर एमएससी में, सिर्फ एमएससी में, तो एमएससी में जैसे कि फिजिक्स से अगर एमएससी करना चाहते हैं, केमिस्ट्री से करना चाहते हैं, मैथ्स से करना चाहते हैं, बॉटनी से करना चाहते हैं या जूलॉजी से करना चाहते हैं, तो इन सभी में अलग-अलग सीटें होती हैं। जैसे फिजिक्स में 25, केमिस्ट्री में 45, मैथ में 80, बॉटनी में 20 और जूलॉजी में 20, वही 20। ध्यान दीजिएगा सीटें होती हैं। अगला जो कि मेन है, जो कि हमारे लिए है, क्योंकि हम बीएससी एग्रीकल्चर का एंट्रेंस का तैयारी बहुत ज़्यादा कराते हैं, इसलिए आप सभी जरूर सुनिएगा ये। और ध्यान दीजिएगा जो बीए है, एलएलबी है, बीकॉम है, इन सभी का भी तैयारी होती है हमारे चैनल पे। आप वीडियो अगर देखेंगे, पूछेंगे, कमेंट सबसे ज़्यादा रहेगा तो आपका भी तैयारी कराया जाएगा। अगला इसमें देखिए कि बीएससी एजी के बारे में बता दूं कि बीएससी एजी जो है, बीएससी एजी में एलिजिबिलिटी जो बात कर ले तो इंटरमीडिएट पास होना चाहिए विथ एग्रीकल्चर आर साइंस, मतलब अगर आप पीसीएम से भी हैं और पीसीबी से हैं, मतलब फिजिक्स केमिस्ट्री बायो से आप पढ़े हैं, फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स से आप पढ़े हैं, या तो आप एग्रीकल्चर से ही पढ़ाई किए हैं तो भी आप फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। ध्यान दीजिएगा ड्यूरेशन जो होता है इसमें 8 सेमेस्टर होते हैं, एक साल में 2 सेमेस्टर होते हैं, 4 साल का कोर्स होता है तो 2 गुणे से 4, 4 दूनी 8 सेमेस्टर होते हैं। सीट की संख्या मैं बता दूं तो 220 सीट की संख्या है, लेकिन सबसे पहले इसमें कट ऑफ जो बनता है वो 2 टाइप से बनते हैं। पहला 110 पे बनता है, फिर उसके बाद 110 पे बनता है। मतलब 110 पे पहले कट ऑफ बनेगा, उसमें जितने बच्चे आएंगे उनको पहले रखा रहेगा, फिर सेकंड कट ऑफ लिस्ट निकलेगी तो उसमें फिर से बच्चों को रखा जाएगा। इसमें गर्ल्स का अलग सीट होता है और बॉयज़ का अलग सीट होता है, तो ध्यान दीजिएगा गर्ल्स को सबसे ज़्यादा वरीयता दी जाती है, 50% वरीयता है इस कॉलेज में। और, अ, साथ में वेटेज भी जुड़ता है। अगर आप कॉलेज से पढ़े हैं, बीएससी, अ, कॉलेज में, अ, इंटर किए हैं, TDPG college का इंटर भी कॉलेज है बगल में जस्ट उसके सामने, वहाँ से किए हैं तो आपको 5 नंबर वेटेज भी मिलता है। अगर आप एनसीसी किए हैं या तो और कोई भी कोर्स किए हैं, अ, स्पोर्ट्स से हैं, तो आपको 10 नंबर वेटेज मिलता है और आप अगर जितना मार्क्स पाते हैं उसमें 10 नंबर जुड़ जाता है। चलिए गाइस नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट में आपका आ गया है एमएससी एजी। तो एमएससी एजी के बारे में बात कर लेते हैं। तो एमएससी एजी की बात कर लेते हैं। तो एमएससी एजी की बात कर लूँ तो एमएससी एजी करने के लिए आपको बीएससी एजी की डिग्री रहना चाहिए आपके पास। और आपको बता दूँ 4 सेमेस्टर होते हैं, मतलब एक साल में 2 सेमेस्टर होते हैं। तो इसमें बहुत सारे सब्जेक्ट हैं जैसे plant pathology, agriculture economics, genetics and plant breeding, agriculture chemistry and soil science, entomology, agronomy, horticulture, animal husbandry and dairy agriculture extension. सीटों की संख्या आपको मैं बता दूं तो इसमें सीटों की जो संख्या होती है वो सीटों की संख्या 15 सीट होती है ईच, मतलब हर किसी में 15 होती है। जैसे प्लांट, अ, पैथोलॉजी में 15 सीट, एग्रीकल्चर इकोनॉमिक्स में 15 seat, genetic and plant breeding में 15 सीट, एग्रीकल्चर केमिस्ट्री में 15 सीट, आगे एंटोमोलॉजी एंड एग्रोनॉमी, एंटोमोलॉजी में पंद्रह सीट, एग्रोनॉमी में पंद्रह सीट, हॉर्टिकल्चर में पंद्रह सीट, एनिमल हस्बेंड्री में पंद्रह सीट, डेयरी में पंद्रह सीट, सॉरी एनिमल हस्बेंड्री और डेयरी एक ही है, एग्रीकल्चर एक्सटेंशन में पंद्रह सीट, मतलब सभी में पंद्रह पंद्रह सीट होती है। ध्यान दीजिएगा पंद्रह ही सीट होती है, उससे ज़्यादा कोई भी सीट नहीं होती है, इसलिए आप मत सोचिएगा। पंद्रह सीट पे एक समझिए कि बीस हज़ार बच्चे लड़ते हैं इसी के लिए, क्योंकि सबसे ज़्यादा एग्रोनॉमी सभी को चाहता है। तो अगले बार बीस हज़ार बच्चे दिए थे पेपर्स, जो कि सिर्फ एम एस सी ए जी का, और बी एस सी ए जी का भी बच्चे जो दिए थे वो बीस हज़ार से ऊपर थे, चौबीस हज़ार बच्चे पेपर दिए थे। इसलिए आप ध्यान दीजिएगा, पेपर देने आ रहे हैं तो बहुत ध्यान से दीजिएगा। चलिएगा इस नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट में आपका बीकॉम आता है, तो बीकॉम के बारे में मैं बता दूं, तो बीकॉम के बारे में मैं बता दूं इंटर पास होना चाहिए और तीन साल का ये कोर्स पढ़ाया जाएगा आपको। और ध्यान दीजिएगा तीन सौ साठ सीट होती हैं इसमें। अगला नेक्स्ट है आपका एम कॉम। तो एम कॉम की बात कर ले तो एम कॉम करने के लिए बी कॉम होना ज़रूरी है। अगर आप ग्रेजुएट बी कॉम हैं तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। दो साल का कोर्स होता है, अस्सी सीट है ओनली। कितनी सीट है? अस्सी सीट है ओनली। अगला नेक्स्ट है आपका एलएलबी है। तो एलएलबी के लिए मैं बता दूं तो एलएलबी का जो कोर्स है तो इसमें क्या होता है कि ग्रेजुएशन रहना चाहिए आपका, और जनरल कैटेगरी पैंतालीस परसेंट इसमें मार्क्स से आप ग्रेजुएट पास रहें तभी आप इसे अप्लाई कर सकते हैं। सीटों की संख्या बात कर ले तो तीन सौ सीट हैं इसमें। अगला एलएलएम की बात कर ले तो एलएलएम की बात करने से पहले मैं यहाँ बता दे रहा हूँ कि एलएलएम अगर करना चाहते हैं तो आपको एलएलबी में मैक्सिमम पचास परसेंट मार्क्स से पास होना ज़रूरी है। और सीटों की संख्या बात कर ले तो बीस है। और अगर ड्यूरेशन की बात कर ले मतलब कितने साल तक पढ़ाई होती है तो दो साल तक पढ़ाई होती है। चलिए गाइस नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट में आपको मैं और भी चीज़ें बताता हूँ। तो और चीज़ें बताने से पहले आपको ये चीज़ मैं बता देता हूँ कि अगर आप सोच रहे होंगे कि फॉर्म फिलअप करने के बाद सेंटर कहाँ जाएगा, तो फॉर्म फिलअप करने के बाद सेंटर आपके कॉलेज में ही रहेगा और कहीं पे भी नहीं जाएगा। TDPG college बहुत बड़ा कॉलेज है, उसी में सेंटर रहेगा। अगला नेक्स्ट पे चलते हैं। नेक्स्ट में यहाँ पे देख रही है एनएसएस अगर किए हैं तो आपको पाँच नंबर का छूट मिलेगा, एनसीसी कर रहे हैं तो दस नंबर का छूट मिलेगा, ऐसे रहता है। अगर यहाँ पे गेम्स या स्पोर्ट्स हैं तो उसमें भी दस नंबर का छूट मिलता है। तो ये चीज़ें हैं। अगला चलते हैं, आपको मैं बता देता हूँ कि फ़ीस कितनी लगती है। तो पूरा लिस्ट यहाँ पे आ गया, प्रॉस्पेक्टस में पूरा फीस लिस्ट आ गया। तो मैं आपको बारीकी से सब समझा देता हूँ। देखिए बीए में जो फीस है वो कितना है, तीन हज़ार साठ रुपये है, जो कि बीए में है। और वही बीएससी मैथ से है तो तीन हज़ार साठ बीएससी मैथ में भी लग रहा है। अगर बीएससी बायो से पढ़ रहे हैं तो तीन हज़ार तीस रुपये बीएससी बायो में लगेगा। अगर बीएससी एजी से पढ़ रहे हैं तो बीएससी एजी का कोई भी चीज़ नहीं है, स्टार लगा दिया गया है क्योंकि बीएससी एजी का फीस बढ़ गया है। समझिए कि पाँच हज़ार रुपये, पाँच से छः हज़ार रुपये अगर आप जमा करेंगे तब आपका बीएससी एजी में एडमिशन हो जाएगा, एक साल का फीस जमा होता है। इसलिए स्टार लगा के दिया गया है क्योंकि इसका कोई सीमित नहीं है। वहाँ पे जब जाएंगे, जब रिजल्ट निकलेगा तो उसके बाद फीस बताया जाएगा। अगला नेक्स्ट है आपका बीकॉम का फीस बात कर लें तो तीन हज़ार साठ रुपये बीकॉम का। वही अगर बात कर लें एमएससी का तो एमएससी का तीन हज़ार दो सौ चालीस रुपये है। अगला आपकी बात कर लें एलएलबी का तो एलएलबी प्रोफेशनल कोर्स अगर करना चाहते हैं तो छः हज़ार दो सौ रुपये है पर ईयर का ये फीस है। अगला चलिए नेक्स्ट पे चलते हैं। नेक्स्ट में अगर एलएलएम करना चाहते हैं, सेल्फ फाइनेंस होता है ये कोर्स, जिसका तीस हज़ार रुपये होता है। अगला बात कर ले एमएससी एजी, तो ये भी सेल्फ फाइनेंस है, ये स्टार पे लगा दिया गया है। तो आपको मैं बता दूं बीस हज़ार रुपये पर ईयर था फीस, लेकिन इस समय ये चौबीस हज़ार रुपये या पच्चीस हज़ार रुपये के करीब चला गया है। अगर आप कट ऑफ जैसे रिजल्ट निकलता है तो कट ऑफ रिलीज होती है तो वहाँ पे फीस का डिटेल दिया जाता है, तो हर साल बढ़ता रहता है, इसलिए यहाँ पे नहीं दिया गया है और हर साल नहीं दिया जाता। चलेगा इस नेक्स्ट चलते हैं, बीएड की बात कर लें तो बीएड में पाँच हज़ार रुपये पर ईयर लगता है फीस आपका। वही एमए की बात कर ले तो तीन हज़ार दो सौ चालीस रुपये लगता है। वही अगर नेक्स्ट बात कर ले एम कॉम की तो एम कॉम में तीन हज़ार दो सौ चालीस रुपये लगेगा। चलेगा इस नेक्स्ट चलते हैं, नेक्स्ट में आपको बता देते हैं। नेक्स्ट में आपका ये है कि M A M S C under self finance अगर करना चाहते हैं, उसका कोई भी उसमें अगर करना चाहते हैं तो इकोनॉमिक्स का फीस मैं बता दूं पाँच हज़ार रुपये है। वही डिफेंस का बता दूं तो पाँच हज़ार उसका भी है। एजुकेशन का बता दूं तो बारह हज़ार रुपये है। वही एम एड करना चाहते हैं प्रोफेशनल तो चालीस हज़ार रुपये फीस है। चलेगा इस नेक्स्ट चलते हैं। इसमें देखिए यहाँ पे एक चीज़ लिख दिया गया है कि ट्यूशन फीस अलग उसमें जोड़ा जाता है, बहुत सारी चीज़ फीस जोड़े जाते हैं। ये दो हज़ार रुपये है, ये आपको जमा करना पड़ेगा वहाँ पे कॉलेज में, लेकिन ये सभी फीस के साथ रसीद के साथ कट के चले जाते हैं। इसलिए मैं बोल रहा था कि आपका पाँच हज़ार भी हो सकता है, छः हज़ार भी फीस हो जा सकते हैं, क्योंकि ये जुड़ जाता है, क्योंकि उसमें आपके प्रैक्टिकल फीस, साइकिल स्टैंड के फीस, होम, बहुत सारी चीज़ें फीस जुड़ी रहती है, लाइब्रेरी फीस, बहुत सारी फीस। चलेगा इस नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट में आपसे और चीज़ें बताते हैं जो कि आपके लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। तो स्टार्ट करते हैं, बता देते हैं सिलेबस के बारे में डिस्कस करेंगे इसमें। तो सिलेबस आपको क्लियरली कर देते हैं। तो चलिए सिलेबस क्लियर करते हैं। उससे पहले आप देखते रहिए, वेट करते रहिए, क्योंकि यहाँ पे पीडीएफ है, पीडीएफ को रन कराना पड़ता है, ऐसे नहीं कि डायरेक्ट मैं उठा के आपको दे सकता हूँ। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि फार्म प्रवेश परीक्षा प्रोस कैसे भरना है ये दिया गया है, तो आप यहाँ से भर सकते हैं। और यहाँ पे आप देख सकते हैं ये सभी चीज़ें हैं, इससे कोई लेना देना नहीं है, आपको सिर्फ पता करना है कि मेरा सिलेबस क्या है। तो सिलेबस मैं यहाँ पे आपको दिखा देता हूँ सिलेबस, क्योंकि सिलेबस बहुत ज़रूरी होता है।
मैंने आपको बोला था कि अधिभार, देखो अधिभार यहाँ पे वेटेज जो है पंद्रह अंक का जुड़ता है, मैं पहले ही बोला था। तो पंद्रह अंक उसी के लिए जुड़ेगा जो महाविद्यालय में है, वहाँ से पढ़ाई किया, उनके प्रिंसिपल के लड़के हैं या तो टीचर हैं, तो उनके लिए है। चलिएगा इस नेक्स्ट चलते हैं, नेक्स्ट में चलते हैं, आपको बताते हैं क्या है सिलेबस। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, आ गया सिलेबस। तो सो गाइस यहाँ पे आप अगर अच्छे से देख पा रहे होंगे तो ये पूरा टोटल सिलेबस है, ये टोटल सिलेबस है। अब इसे अच्छे से आपको पढ़ना है। देखिए यहाँ पे लिखा गया है कि क वाला खंड पढ़ना कि स्नातक प्रवेश परीक्षा में वस्तुनिष्ठ प्रश्न सौ प्रश्न पूछे जाएंगे जो कि निम्नलिखित आधार पर विभक्त होंगे। पहला पूछा गया है तर्क शक्ति परीक्षण एवं सामान्य ज्ञान, रीजनिंग एंड जनरल नॉलेज, बीस प्रश्न होंगे और दस तर्क शक्ति के होंगे और दस सामान्य ज्ञान के होंगे, मतलब जीके से रहेंगे। अगला आपका पूछा जा रहा है कि भाषा ज्ञान मतलब लैंग्वेज टेस्ट में दो रहेंगे, बीस बीस क्वेश्चन, एक इंग्लिश के रहेंगे एक हिंदी के रहेंगे। यहाँ पर लिखा है अंग्रेजी भाषा और बीस हिंदी भाषा, आपको इसमें से एक करना है। अगला नेक्स्ट आपका है कि आपसे सब्जेक्ट एप्टीट्यूड टेस्ट लिया जाएगा जिसके साठ क्वेश्चन रहेंगे। मतलब अगर आप एग्रीकल्चर से हैं तो आपके उसके उससे सब्जेक्ट से साठ क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ध्यान दीजिएगा। लेकिन ये चीज़ ध्यान दीजिएगा, अब इतना आप पढ़ लिए, अब इतना पढ़ने के बाद मैं बता दे रहा हूँ कि ऐसा कुछ भी नहीं होता है, ऐसे क्वेश्चन वहाँ पे बनाया नहीं जाता। ये जो सिलेबस ये दिए रहा है TDPG college, अगले साल इसमें से ऐसा कुछ भी नहीं दिया था। फिजिक्स के सबसे ज़्यादा क्वेश्चन दे दिए थे और केमिस्ट्री के सबसे ज़्यादा क्वेश्चन, कुल सत्तर से अस्सी क्वेश्चन समझिए कि फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ तक आ गया था। लेकिन ऐसा यहाँ जो प्रॉस्पेक्टस दिया गया था, लेकिन उसके पिछले साल अगर बात करें तो उसमें एग्रीकल्चर साठ क्वेश्चन पूछे गए थे। तो चलिए गाइस ये जान लीजिए आपका प्रॉस्पेक्टस है बीएससी जी का, क्योंकि मैं जब पढ़ाऊंगा तो आप कहेंगे कि नहीं सर ये सिलेबस में था वो सिलेबस में था, तो ऐसा मत करिएगा, पिछले साल के बच्चों से पूछेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा। चलिए गाइस नेक्स्ट चलते हैं, अब बात करते हैं कि स्नातक तो मतलब यूजी का बता दिया, पीजी की बात करते हैं। तो पीजी की बात करने से पहले यहाँ पे आप देख लीजिए कि पीजी में कैसे पेपर्स होते हैं और कितना नंबर लेकर आना पड़ता है। तो मैं बता दूं कि पीजी का जब पेपर होगा तो उसमें आपको मैं बता दूं कि सौ नंबर का पेपर होगा। कितने नंबर का? सौ नंबर का पेपर होगा पीजी में, और सौ नंबर का सिर्फ आपके सब्जेक्ट से पूछा जाएगा जो कि सिर्फ एग्रीकल्चर से रहेंगे। मतलब कि सौ क्वेश्चन एग्रीकल्चर से पूछे जाएंगे। ध्यान दीजिएगा, पीजी में एग्रीकल्चर से सौ क्वेश्चन पूछे जाएंगे, चाहे जो भी आप पीजी करना चाहते हैं, चाहे जिस सब्जेक्ट से पीजी करना चाहते हैं, आप सौ क्वेश्चन करेंगे, सिर्फ एग्रीकल्चर से रहेंगे।
चलिए गाइस नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट में आपको बताते हैं, यहाँ पे आप देख रहे हैं कि एलएलबी में प्रवेश के लिए यहाँ पे दे दिया गया है कि कैसे कैसे आपका कितना क्वेश्चन रहेगा। यहाँ पढ़ लीजिए एलएलबी वाले, और एलएलएम की अगर स्टूडेंट है वो भी पढ़ लीजिए। बाकी सभी चीज़ें यहाँ पे लिखा गया, आप पढ़ सकते हैं। आप पढ़ के अपना जाइए, एंट्रेंस एग्ज़ाम दीजिएगा और तैयारी अभी से कर लीजिए। ये फार्म कैसे भरा जाएगा और वहाँ पे आंसर की कैसे होगा, ये सभी चीज़ें यहाँ पे दिए गए। ऑनलाइन पेपर नहीं होते हैं, ऑफलाइन होते हैं, आप ऑफलाइन पेपर दे दीजिएगा। तो सो गाइस हमने आज आपको बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ें बता दी है जो कि TDPG college से रिलेटेड थे। बस इतना ही कहेंगे कि आप अगर हमारे चैनल पे हैं तो जुड़ जाइए, क्योंकि यहाँ पे TDPG college की सभी प्रकार की नोटिस दी जाती है और साथ में तैयारी की जाती है। इसलिए आप प्लेलिस्ट में जाकर और एम एस सी ए जी वाले तो पहले जुड़ जाइए, क्योंकि आपको मैं कह रहा हूँ कि हंड्रेड परसेंट आपका निकल जाएगा एंट्रेंस अगर हमारे चैनल से जुड़े रहेंगे। TDPG college में कह रहा हूँ कि 98 नंबर लेकर आएंगे अगर आप हमारे चैनल से जुड़े रहेंगे। लेकिन बी एस सी ए जी का मैं बता रहा हूँ कि आपका अभी क्लास चल रहा है, मेरा डेली वीडियो आता है, आपका क्वेश्चन अभी पूरी तरह से मैं कंप्लीट नहीं कर पाया हूँ, कम से कम साठ परसेंट तक क्वेश्चन कंप्लीट कर चुका हूँ, बाकी चालीस परसेंट और कंप्लीट करना है। तो बस आपसे यही कहूँगा कि जुड़े रहिए, सब्सक्राइब कर लीजिए और चैनल को लाइक्स भी करते रहा करिए। तो चलिए फिर मिलेंगे एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद और नमस्कार।